नमस्कार दोस्तों, कलकत्ता और डीसी के बीच खेले गए हाई वोल्टेज मुकाबला के समाप्ति के बाद IPL 2024 के POINT TABLE में बहुत ही बड़ा बदलाव हो चुका है। कलकत्ता और दिल्ली कैपिटल के ब्लॉकबस्टर मुकाबला जैसे ही समाप्त हुआ, टाटा IPL 2024 के POINT TABLE में बहुत ही बड़ा उलटफेर देखने को मिला। राजस्थान, चेन्नई और लखनऊ को लग चुका है तगड़ा वाला झटका और मैच समाप्ति के तुरंत ही बाद IPL 2024 के नया POINT TABLE जारी हो चुका है। उसके बाद POINT TABLE में कौन सी टीम किस स्थान पर मौजूद है बताएंगे दोस्तों आप सभी को आज की इस खास वीडियो में। और हम आपको ये भी बताएंगे कि IPL 2024 के POINT TABLE में क्या-क्या बड़ा उलटफेर देखने को मिला है और कौन सा टीम कितने नंबर पर है। IPL 2024 के बिल्कुल नया POINT TABLE बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और ज्ञानवर्धक होगा। लेकिन दोस्तों जानने से पहले इस सीजन में कौन सी टीम आपका फेवरेट टीम है नीचे कमेंट में जरूर बताएं और साथ ही साथ हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कर अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। दोस्तों आज की सुपरहिट महामुकाबला कलकत्ता और दिल्ली कैपिटल के बीच खेला गया और कलकत्ता के कप्तान श्रेयस अय्यर ने टॉस जीतकर तुरंत ही पहले बल्लेबाजी करना पसंद किया और पहले ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवर में 272 रन का विशाल स्कोर खड़ा किया, जिसमें सबसे ज्यादा सुनील नरेन 85 रन, अंगक्रिश 54 और आंद्रे रसेल 41 रन की तूफानी पारी खेली। और दिल्ली कैपिटल की तरफ से सबसे ज्यादा 3 विकेट अनरिच नोर्तोजे और ईशांत शर्मा 2 विकेट झटके। जवाब में दिल्ली की टीम की तरफ से पहाड़ जैसे लक्ष्य को पीछा करने उतरी और दिल्ली कैपिटल के टीम की बहुत ही घटिया बल्लेबाजी और कलकत्ता की धारदार गेंदबाजी के सामने दिल्ली कैपिटल टिक ही नहीं पाई और कलकत्ता की टीम ने इस मुकाबले को 106 रनों की बड़ी अंतर से अपने नाम कर लिया। बता दें दोस्तों, कलकत्ता नाइट राइडर्स ने भी जीत की हैट्रिक लगा दी है। उसके बाद कलकत्ता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल के रोमांचक मुकाबला के समाप्ति के बाद IPL 2024 के POINT TABLE में भूचाल सा आ गया है और POINT TABLE में बहुत ही बड़ा उलटफेर हो चुका है। तो आइए दोस्तों आपको IPL 2024 के नए POINT TABLE के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों सबसे नीचे यानी कि 10वें नंबर पर 5 बार के IPL चैंपियन मुंबई इंडियंस की टीम है, जो इस सीजन में अभी तक 3 महामुकाबला खेल चुकी है और तीनों ही मुकाबला में इतना घटिया प्रदर्शन किया है और अभी तक जीत की स्वाद भी नहीं चख पाया है। और तीनों ही मुकाबला में शर्मनाक हार के बाद POINT TABLE में केवल 0 अंक है और मुंबई इंडियंस के नेट रन रेट माइनस एक दशमलव चार दो तीन का है और मुंबई इंडियंस के टीम को इस सीजन में प्लेऑफ में बने रहने के लिए बाकी सभी मैच को जीतना जरूरी है। वहीं 9वें नंबर पर दिल्ली कैपिटल की टीम आ गई है, जो अभी तक 4 मुकाबला खेल चुकी है और ऋषभ पंत वाली दिल्ली कैपिटल के टीम ने एक मुकाबला में जीत दर्ज की और तीन मुकाबला में हार जाने के वजह से POINT TABLE में मात्र दो ही अंक है और दिल्ली कैपिटल के नेट रन रेट माइनस एक दशमलव तीन चार सात का है, जो दिल्ली कैपिटल के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। वहीं दोस्तों आठवें नंबर पर आरसीबी की टीम है, जो अभी तक कुल चार मुकाबला खेल चुकी है और चार में से मात्र एक ही मुकाबला पर जीत की स्वाद चख पाई है और तीन मुकाबला में शर्मनाक हार के चलते POINT TABLE में मात्र दो अंक है और आरसीबी का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव आठ सात छह का है। उसके बाद सातवें नंबर पर पंजाब किंग्स यानी कि बब्बर की कप्तानी वाली टीम है, जो अभी तक इस सीजन में तीन मुकाबला खेल चुकी है और तीन में से दो मुकाबला में शर्मनाक हार मिली और एक मुकाबला में जीत के साथ POINT TABLE में दो अंक है और पंजाब किंग्स के नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव तीन तीन सात का है। उसके बाद छठवें नंबर पर सनराइजर्स हैदराबाद के टीम है और इस टीम की कमान विदेशी खिलाड़ी पैट कमिंस के हाथों में सौंपी गई है और इस टीम ने अभी तक तीन मुकाबला खेली है और मात्र एक मुकाबला जीती है और दो मुकाबला में हार की बलि चढ़ गई है। इस वजह से POINT TABLE में मात्र दो अंक है और सनराइजर्स हैदराबाद के नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव दो जीरो चार का है। वहीं पांचवें नंबर पर शुभमन गिल के टीम यानी कि गुजरात टाइटंस की टीम है, जो अभी तक ये भी अपनी तीन मुकाबला खेल चुकी है और दो मुकाबला में शानदार जीत मिली और एक मुकाबला में हार के बाद POINT TABLE में चार अंक है और गुजरात टाइटंस के नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव सात तीन आठ का है। वहीं दोस्तों चौथे नंबर पर केएल राहुल की कप्तानी वाली टीम यानी कि लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम आ गई है, जो अभी तक तीन मुकाबला खेल चुकी है और एक मुकाबला में हार और दो मुकाबला में जीत के साथ POINT TABLE में चार अंक हासिल कर लिया है। और लखनऊ सुपर जायंट्स के नेट रन रेट दोस्तों प्लस जीरो दशमलव चार आठ तीन का है। उसके बाद तीसरे नंबर पर दुनिया के सबसे बेहतरीन कप्तान महेंद्र सिंह धोनी वाली टीम है। भले ही कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ है, जो कि अभी तक कुल तीन मुकाबला में पार्टिसिपेट किया है और दो मुकाबला में शानदार जीत के बाद एक मुकाबला में हार जाने के वजह से POINT TABLE में चार अंक है। और चेन्नई सुपर किंग के नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव नौ सात छह का है। वहीं दोस्तों दूसरे पायदान पर rajasthan royals की टीम है, जो अभी तक तीन मुकाबला खेली है और तीनों ही मुकाबला में जीतकर जीत की हैट्रिक लगा चुकी है। और इसी के साथ POINT TABLE में छह अंक है और rajasthan royals के नेट रन रेट प्लस एक दशमलव दो चार नौ का हो गया है। वहीं दोस्तों पहले नंबर पर कलकत्ता नाइट राइडर्स की टीम ने छलांग लगा दी है, जिसकी कप्तान श्रेयस अय्यर के हाथों में है, जिसने अभी तक अपने टीम को मात्र तीन मुकाबला में खिलाया है और तीनों ही मुकाबला में अब तक शानदार प्रदर्शन करते हुए जीत दिलाई है और POINT TABLE में छह अंक हासिल कर लिया है। और कलकत्ता की नेट रन रेट प्लस दो दशमलव पाँच एक आठ का है। इसी के साथ टॉप पर भी कब्जा कर चुका है।